तो सभी लोग पड़ा पड़ जूड़ जाएं आज का क्लास हमारा एक नय औरगिनिजम के उपर है एक नया हमारा एनिलिड है जिसका नाम है अर्थवाम नैरीज के बारे में हम लोगों ने डिसकस कर दिया था पूरा ठीक है डिटेल में हम लोग डिसकस कर चुके हैं पढ़ चुके हैं और आज की जो क्लास बच्चों यह हमारी है यह आपकी यहां पर फाइलम एनिलिडा के अंतरगत जो एक सदस्य रखा गया है जिसका नाम है अर्थवाम जिसका हम लोग केचुवा कहते हैं इंडियन कॉमन नेम जो हम लोग लेते हैं उसका केचुवा होता है और आज का क्लास बहुत इंपॉर्टेट होने वाला है बच्चों फटा-फट जुड़ जाएं तो इसमें हम लोग क्या-क्या पढ़ेंगे फाइलम एनिलिडा के इस नए सदस्य में हम लोग इसमें क्लासिफिकेशन देखेंगे और इसका एक्टरना मॉफालोजी देखेंगे वैसे मैं आप लोग को बता दूँ कि जो बीसी के चार्टा हमारे पास यहां पर जुड़े हुए है वो अलग-अलग राज़ के यहां पर हैं तो किसी राज़ में हो सकता है किसी उनिवसिटी में आपका अर्थवाम ना पढ़ाया जा रहा हो या नैरिस ना पढ़ाया जा तो आपके लिए कोई काम का नहीं नहीं पढ़े हैं कोई competition के तेयारी कर रहे हैं जैसे TGT या PGT का preparation करना चाहते हैं तो आपके लिए बहुत-बहुत benefit है class चीक है हम लोग स्टार्ट करते हैं बच्चों फटाफट तो heading डाल दीजे अर्थ form अर्थ form जिसको हिंदी में के चुआ कि जैसे कि नाम से आपको पता चला है नाम से ही पता चला है कि अर्थ माने क्या हो गया मिट्टी या भूमी और वार्म कहने का मतलब हो गया क्रमी यानि कि एक ऐसा कीड़ा है एक ऐसा क्रमी है जो कहां वास करता है, कहां रहता है भूमी के अंदर बिल बना करके रहता है भूमी के अंदर कया बना करके रहता है बरू में रहता है और अर्फ वाह honeymoon को हम लोग Kishanō का मित्र भी कहता है क्यों कि ये ऐसी जगहों पर ज्यादा पाया जाता है जहांपर क्रिटी बड़ी होती है या ऐसी मिट्टी जहांपर उपजाव मिट्टी जहांपर होती या आपको अक satisf देखने को मिलता है या गार्डन्स में आप जाएं गार्डन वगहरा घुपने जाते हैं जो बरसाथ का समय आता है कुछ regional start होता है तो उसमय आप देखते हैं कि वहाँ पर बहुत सारे केचुवे ने अपने बिल बना के रखे हुआ है यह ऐसी जगहों पर यह पाया जाते है खासपत क्या है कि यह पाया कहा नहीं जाता तो यह जो रितिली मिट्टी होती है जो आपकी सेंडी स्वाइल होती है और मिलता है जहां पर जिए जदा होता है इत्वाम कवारी जगहों पर यह अधिक तर देखने को मिलता है और वां से इसका और आपको याद रखना रहता है कि दूटूनमर में कोशनने असे आ जाते है उसका जोड़ुच्वा पोस्तमा था कि अरे पाई अ जो खाद ही कि बड़ा जाता है तो रिठलिक लिखा जाता Fed और इसके न को पहाई गरना रहेगा यह खासाद निसBoy अब क्रासिफिकेशन की बात अगर्द करें के क्लासिफिकेशन करें क्यों climate पाइंट बताऊंगा वही चीज पढ़ाऊंगा जो आपके एक्जाम की पाइंट और यह इसके बारे में बात करेंगे फिर इसकी और के बारे में बात करेंगो, और species, तो आप लोग जानते हो कौंसी है, firstött पर own everything, उसके बारे बात करेंगे, मतलब बात करेंगे, मतलब जो species, discuss करेंगे, उसकी बात करेंगे, वैसे तो बहुत सारी species पाई जाती आ है तो आप को बताओ는 इस वाद की बात करें तो order है इसका aplotexida ये new order है उसका नाम चेंज किया गया और जो अधिक तर आ रहा है वो अभी निया जो रखा गया वो रखा गया नियो ओलीगो कीचा इसका order हो गया जिनस की बात करें तो जिनस इसका क्या है पेरितीमा और बच्छों अगर हम इसकी species की बात करें तो species इसकी कौन से हो जाएगी पोस्थुमा और दोनों की नीचे क्या रहेगा underline रहेगा italic letter में लिखे जाएंगे ये दो नंबर क्या question आपका complete होता है ये दो नंबर क्या question आपका complete होता है इस बात को याद रखता है ये important है बच्छों राइत चलो अब हम लोग इसका क्या देखेंगे habit, habitat इसका habit क्या है और habitat क्या है हेडिंग डाल दीजिए सब्phonetic and habitat habit and… habitat इसका सभाव और वासित्थान क्या है इसका शभाव क्या है और वासित्थान क्या है यहा यहा कास्मो पॉलिटेन कास्मो पॉलिटेन मतला स्वरव व्यापी एनिलिट्स है यह हर जगा आपको मिलेगा यहा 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 यह मौन्टेन्स ठीक है और और असेडिक स्वाइल और असेडिक स्वाइल में अहां कहां मिलेगा यह नम भूमी वेट लेंड में मिलेगा मौन्चेन में मिलेगा असेडिक स्वाइल में पाया जाता है पाया जाता है लेकिन खास बात क्या है यह पाया कहाने जाता लेकिन यह लेकिन यह सैंडी स्वाइल मतलब रितीली भूमी रितीली भूमी या मिटी हम कह सकते हैं तथा यूमस स्वाइल था हुमस स्वाइल में नहीं पाया जाता है तो आपको याद रखना है कि यह पहली बात तो कैसा है काज्मोपोलिटेंड है, terrestrial है terrestrial में यह कहा मिलेगा mountains में मिलेगा acidic soil में मिलेगा लेकिन यह sandy soil और humus soil में नहीं पाया जाता है यह कुछ ऐसे point में यहाँ पर जो highlight कर रहा हूँ इन points को आप अच्छे से याद रखें यहीं से आपका objective question निकल करके आएगा बच्चों हम जो भी detail में यह description में पढ़ते हैं उसी से ही objective questions बनते हैं हमारे सीथी बात है तो objective questions भी आपको यहाँ से बनेगे तो जाएट सी बात है आपको यह अच्छे से समझना है next point निकलेते है यहाँ यहाँ एक burrowing burrowing कहने मादा बिल कारी बिल में रहने वाला burrowing एनेलिट्स है ठीक है जो की स्वाइल में लगभग तीस से चालिस सेंटीमीटर गहरे बरो में रहता है तो इसकी जो बरो है ठीक है इसकी जो बिल है तीस से चालिस सेंटीमीटर गहरी होती है तो यह भी आपको इक point याद रखना है कि यह burrowing analytes है बरो में रहता है बिल में रहता है दूसरी बात कया है कि यह soil के अंदर तीस से चालिस सेंटीमीटर गहरी बिल में पाया जाता है इक और point ल्खिने यह नौक्तरनल रातरी चर्र यह दिन के समय कम और रात के समय ज़ाधा बाहर निकलते हैं यह नौक्तरनल हुटा है यह रातरी चर्र हुटा है एक point और लिख लिखिलीजे garden में garden में इसकी presence garden में इसकी presence अगर हमान लोग किसी garden में ये पाया जा रहा है तो garden में इसकी presence कैसे करेंगे तो garden में इसकी presence इसके बरो के पास बरो के पास पाये जाने वाले warm casting warm casting मतलब किरमी कुन्चक इसको हिंदी में कहते है करमी कुंचक, सर ये क्या होता है, वार्म कास्टिंग क्या होता है, से की जाती है, अरे यार, याद करो न, आप लोग जब घोमने जाते हैं, ठीके, तो, नाली के किनारे आप देखेंगे, या फिल्ड में आप तहीं घोमने गए, खेलने गए, तो किनारे किनारे पर आप कुछ इस तरीके का स्ट्रक्चर देखने को मिलता है, आप यह भूमी मान लो और यहाँ पर कुछ इस तरीके से स्ट्रक्चर, ऐसे, अलग से, वार्म लाइक स्ट्रक्चर, फार्म में देखने को मिलता है, ये Actually, केचुवा अगर यहाँ पर पाया जा रहा है, जायड से बाति यहा आउसे खाता और एनसे बाहर निकालते जाता है तो जो बाहर की तरफ वेस्ट मेटेरियल हम यह कह सकते हैं निकलता है वो इसके बिल के उपर जमा होता जाता है इसको हम लोग वार्म कास्टिंग के नाम से जानते हैं और अगर यह वार्म कास्टिंग वहाँ पर पाई जा रहे अब हम बात करेंगे इसके external morphology की यह भी important है इसका external morphology कैसा है ना तो फटा पर टेटिंग डाल दीजे external external इसकी अनाटोमी भी हम लोग देखेंगे लेकिन पहले हम लोग इसको externally form में कैसा दिखता है उसके बारे में समझ लेते हैं external morphology में सबसे पहला पॉइंट लिखेंगे आपर नंबर एक इसे सामाने तह कि से कॉमनली कि अर्थ वॉम एट मिन्स केचुवा कहते हैं कि इसे सामाने बासा में क्या कहा जाता है केचुवा कहा जाता है अब देखिए मैंने क्यू लिखाया पॉइंट इस इस पॉइंट को लिखाने का में मकसद यह नि कि मुझे कॉपी बरवान है नहीं इस पॉइंट को लिखाने का में मकसद यह है कि आपको यह याद रहे कि यह पॉइंट के आप लिखना है अगर पूरे केचुवा के बारे में आ रहा है उसका क्लासिफिकेशन तो आप इस पॉइंट को नहीं लिख सकते हैं लेकिन अगर माल लीजे सब्सक्राइट खाली और खाली और खाली पूछा जा सकता है कि कहीं किसी लैंड में या किसी भूमी में केचुवा पाया जा रहा है कैसे आप पता करेंगे तो उसकी वार्म कास्टिंग के दौरा या उसकी वार्म कास्टिंग की प्रिजेंस के दौरा आप पता कर पाएंगे कि उस एरिया में या उस लैंड में क्या पाया जा रहा है केचुवा पाया जा रहा है केचुवा कैसा होता है यह अपने भोजन को किस समय करता है जिन के समय रात के समय तुर रात के समय नॉक्टर्णल होता है इसे सामाने भासा में क्या कहते हैं इसे सामाने भासा में पुस्तुमा को फैरिदिमा पुस्तमा का कॉमनली नेम क्या है समझ रहे हैं तो इस तरीके से बहुत सारे कोश्चन आपके objective टाइप में बनते हैं तो इसलिए points लिखते चलें बहुत-बहुत important points यहां पर मैं लिखा रहा हूँ आप सभी दूसरा point इसकी body इसकी body cylindrical इसकी body cylindrical तथा इसकी लंबाई यहनि लेंद इसकी लंबाई लगभग लगभग 150 mm तक होती है तो अर्थवाम की body कैसी होती है cylindrical होती है बेलनाकार होती है इसकी length कितनी हो सकती है 1500 mm तक हो सकती है इसकी length कितनी हो सकती है 1500 mm तक हो सकती है next one लिख लिख लिजए third one लिख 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 लिजए इसके body का color इसके body का color reddish brown किया सा होता है reddish brown होता है क्यों होता है क्योंकि लिखें जो की यह color यह अर्थ वाम में पोर फाइरीन नामक पिगमेंट के कारण होता है तो ये पॉइंट भी इंपोर्टेंट है भाई इसके बाड़ी का कलर कैसा होता है इसके बाड़ी का कलर रेडिश ब्राउन होता है सर ठीक है body का color reddish brown है तो ये किस कारण है तो ये pigment पाया जाता है इसके body में जिसको हम लोग poor farine कहते है और ये poor farine pigment के कारण ही अर्थवाम का color कैसा होता है reddish brown होता है समझ मैं है चलो next point लिख लीजिए next point लिखें याँ पर साथ के साथ लिखते चलिए अगला point लिख लें इनकी body segmented होती है जाथा point है इनकी body segmented होती है इनकी body कैसे होती है segmented होती है जाथा इसमें इसमें metameric segmentation metameric segmentation metameric segmentation केरें मतलब क्या होता है वास्तविक खंडी भवन वास्तविक खंडी भवन अरे सर ये वास्तविक खंडी भवन कहने का मतलब क्या है metameric segmentation कहने का मतलब क्या होता है तेकि metameric segmentation कहने का मतलब होता है suppose that मालो ये art form है पान लो और इस अर्थवाम के उपर बहुत सारा क्या है segment पाया जा रहा है that means ring form में segment पाया जा रहा है जो चीज आपको बाहर से segment दिखाई दे रही है जैसे rings आपको बाहर से दिखाई दे रहे है जब आप इस अर्थवाम को ऐसे cut करेंगे न इस तरीके से काटेंगे और इसको काटने के बाद जब इसको खोलेंगे इसकी skin को खोलेंगे तो आप देखेंगे जो ring बाहर से दिखाई पड़ रहे है वही ring इसके body के अंदर से भी दिखाई पड़ रहे है तो ऐसे segmentation को ऐसे खंडी भवन को हम लोग कहते है metametric segmentation क्याते है बहुत simple language में बेने समझाने का प्रयास किया है ठीके खंडी भवन क्या है पाया जाता है ठीके अगला point लिख लीजिए इसके body में इसके body में 100 से लेकर 120 तक segments पाया जाते है तो आप देखें यहाँ पर भी fix number नहीं है segments का segments का fix number कहाँ पर था लीच में 100 से लेकर 120 तक क्या पाया जाते है segments पाये जाते है या पाये जा सकते है 100 से कमने होंगे 100 से जादे होंगे अगला point लिख लीजिए इसके mouth के उपर इसके mouth के उपर यह खास बात है इसके mouth के उपर prostomium पाया जाता है prostomium पाया जाता है mouth के उपर क्या पाया जारा बटा prostomium पाया जारा prostomium क्या है देखें यह एक structure है ठीक है लेकिन यह जो prostomium होता नहीं यह पहला segment नहीं है तो आप देखें ये वाला जो structure आप देख पा रहे होंगे sorry मैं इसको highlight कर दे रहा हूँ ये ये जो structure है ये इसका pro-stomium कहला रहा है ये कहला रहा है pro-stomium लेकिन ये pro-stomium आप कहाएं कि ये segment है तो ये segment नहीं है ठीक है तो pro-stomium पाया जाता है यहा अर्थ-warm का ये confusion question आता है यहाँ पर confusing question ठीक है confusing question ये है आपका क्या कि अर्थ-warm का first segment कौन सा होता है तो first segment यहाँ पर अर्थ-warm का pro-stomium नहीं बलकि peristomium होता है देखे यहाँ पर मैं आपको डाग्राम में दिखाता हूँ तो pro-stomium जो है वो आगे की तरह पाया जारा है लेकिन यह देखो ये वाला segment आपको देख रहो ये वाला like this ये वाला इसके ठीक पीछे ये वाला जो segment है ये peristomium है तो अर्थ-warm का पहला segment कौन सा होता है तो अर्थ-warm का first segment आपका है peristomium तो सर प्रो-stomium क्या है अरे प्रो-stomium nothing कुछ नहीं है ये एक ऐसा structure होता है जो की अर्थ-warm को बिल में गुसने के लिए या बिल बनाने में सहायता बदान करता है लिख लो फटा-फट तेरे साब से आपकी concept बिल्कुल के लिए लोने चाहिए चाहिए या अर्थ-warm को या अर्थ-warm को दरारों में या फिलों में या फिलों में गुसने के लिए गुसने के लिए सहायता करता है ते गुसने के लिए सहायता करता है अब एक पॉइंट यहां पर मैं स्टा बनातर के लिए यूट लिखा ओ जिसको आपको यादी रखना है कि प्लोमीयम प्लोम इर्थ्वाम का है डूम स्ट सेग्मेंटबर नहीं है कि प्लोमिंज दो इस तोमिज एक लू who are theस और्वाम का सेग्मेंट नहीं है तुरिस्टमियम पेरे सिट्मियं यसी में पप्धेरी लिखलें अर्थवाम का 1st segment होता है पेरी सीट्मिय अर्थवाम का 1st segment होता है तथा यहां पर एक कुआण्ट ओ लिख लेते हैं तथा last segment तथा last segment 5GDM 5GDM ठीक है तता लास्ट सेग्मेंट कौन सा होता है पाई जीडियम होता है उसका जो पहला सेग्मेंट है वो पेरी स्टोमियम होता है और लास्ट सेग्मेंट है वो पाई जीडियम होता है ठीक है पाई जीडियम होता है जिसमें एनस ओपनिंग पाई जाती है यहां पर आप यह लिख सकते हैं जिसमें क्या होता है माउथ ओपनिंग पाई जाती है मैं आप थोड़ा सा इसको पाई जाती है तथा लास्ट सेगमेंट क्या होता है पाई जीडियम होता है जिसमें क्या पाई जाती है पाई जाती है तो इस तरीके सा आप पॉइंट यह याद रखेंगे जो मैंने इस्टा बनागर के पॉइंट लिखा यह बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है एक नंबर का कोशन आ सकता है कि भाईया बताइए अर्थवां का पहला सेगमेंट कौन सा है तो उसमें आपका दे दि जरारों में बिलो में घुषने में साहता पograf lleva घेटीयम होता है लास सेगमेंट कौन सा होता है वेयलेटरल सिमेट्री हिसमें बीलेटरल सेटीबाए स्मिट्री के बारे में आपको पते ही चल गया होगए इसके बारे में क्या बारबार पूरा लेक्ट्टर सुर्वास ने हमारा देखेर है तो इसमें चेहरै पंचया पाई लेटरल सिमेटरीं पाएजाती तो कुश्ष्छन आता है डाल कने इसमेजिए समीटरीं पाई जाता है तो जो body organization है वो इन में नहीं tissue level का है ठीक है नहीं organ level का है बलकी organ system level का है organ system that means हम यहाँ पर कहेंगे कि जो यहाँ पर इसके अंदर activity हो रहे ही तो उन activity को कराने के लिए यहाँ पर different type के organ आपसे मिल करके system को create करेंगे इसलिए इसको हम दो कहा करते है organ system level of body organization अर्थ वाम में organ system level का body organization पाया जाता है इस बात को भी याद रखेगा बिटा अगला point important है आपका next point इनकी body यह याद रखेगा इनकी body moist होती है moist के नहीं का मतलब समझते हो अलकी सी भीगी भीगी इनकी तचा रहती है जो की moist skin होने के कारण क्या होती है जो की respiration इनकी body moist होती है जो की respiration में सहायता करती है जो की respiration में क्या करती है सहायता करती है अगला point इनकी डॉर्सल सर्फेस पर एक डॉर्सल बैंड नहीं एक डॉर्सल ब्लड वैसल्स पाई जाती है इनकी डॉर्सल सर्फेस पर एक डॉर्सल ब्लड वैसल्स पाई जाती है जो की काफी डार्क होती है आपको दिखाई भी पड़ती है इनकी वेंट्रल सर्फेस पर इनकी या इसकी वेंट्रल सर्फेस पर अलग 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 प्रकार के पूर्स पाई जाते है तो डॉर्सल सर्फेस पर आप देखेंगे कि एक बहुत डार्क, रेडिस डार्क कलर की क्या पाई जाती है बच्छा, रेडिस डार्क कलर की ब्लड वेसल स्पाई जा रही है यहां कि डॉर्सल सर्फेस पर रेडिस डार्क कलर की क्या पाई जा रही है ब्लड वेसल्स पाई जाती है राइट जैसे कि अगर मैं आपको यहां पर बताऊं तो कुछ इस तरीके का स्टक्चर आपको देखने को यहां पर मिलेगा डॉर्स डार्क कलर मैं अड़ कर देता हूं प्रफ क का वागयि उण जी यह रही है स्टक्टर आप देख रहे हैं कि यहहां से लेकर के यह दॉर्सल आक से का की वज़ाओ यह सरफेश मैं यह और यह है और आसट का है यहां पर एक क्या पाई जा रही है डॉर्सल ब्लड वेसल्स पाई जा रही है तो डॉर्सल सर्केस पर एक डॉर्सल ब्लड वेसल्स पाई जा रही है जो कि आप इसको इसली तरीके से इसको बहले दुलने है अच्छा से आप इसको नॉर्मल तरीके से अगर देखना चाहें तो इसके बॉड़ी के अंडर आप इसको जहांक सकते हैं देख सकते हैं राइट ठीक है उसकी वेंट्रल सर् जो होती है उस पर अलग-अलग प्रकार की क्या पाए जाते हैं पूर्स पाए जाते हैं चलो-जोडी इस पर मैथिकल पूर्स ज्युक्र वाहिका चिद्र चार जोड़ी इस पर मैथिकल पूर्स पाए जाते हैं अभी जो चार जोड़ी इस पर मैथिकल पूर्स हैं ये किस सेग्मेंट में पाए जाते हैं तो पांच में सेग्मेंट से लेकर के नवे सेग्मेंट में ठीक है 90 segment के inter segmental group lateral position में पाय जाते हैं तो चार जोड़ी spermatical pores पाय जाते हैं पाय जाते हैं जो की 5th segment से लेकर जो की 5th segment से 9th segment जो की 5th segment से 9th segment के 9th segment के बीच में यहनि की inter inter segmental groups में inter segmental groups में lateral position lateral position में arrange रहते हैं में arrange रहते हैं और example जैसे हम देखेंगे यहाँ पर 5-6 यहाँ पांचमा और छटा segment में आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा इनके बीच में आपको देखने को मिलेगा टीके फामा छटे 7-7 их segment में मिलेगा छटे 7-7 segment में आपको देखने को मिलेगा 7-8 segment के में देखने को मिलेगा और 8-9 segment के बीच में टीके लाइक डाट जैसे मालो टीक और इसमें क्या पाजाना segments पाजाना माल लो एक सेग्मेंट दू तीन चार पांच इस तरीके से ठीक है तीन चार पांच छे साथ एक दू तीन चार पांच छे साथ आठ नौ दस प्यारा आगे भी बहुत सारे हैं दूसरा सेग्मेंट तीसरा सेग्मेंट है चौथा पाच्मा च्छाट journals न гр मैंने बताया कि इंद में इंटर सेग्मेंटल गरूब पाए जाते हैं तो इंटर सेग्मील गुरूफ करने किया होता है कि ये वाला जो structure है, ये वाला, ये जो हैं, ये क्यालाते हैं intersegmental groups, फिक ग्रूब मनें दरार, intersegmental group, ये intersegmental group पाई जा रही है, अब ये जो intersegmental group हैं, इन दोनों के बीच में, क्या पाई जा रहा है, segment पाई जा रहा है, इन दोनों के बीच में, क्या पाई जा रहा है, इन देखो एक, दो, तीन, चार, पांच, यह पांचमा सेगमेंट और यह छटा सेगमेंट है तो पांचमें और छटे सेगमेंट के बीच में पांचमें और छटे, मैं सेगमेंट के उपर लिख देता हूँ कितने segments यहां पर है like intersegmental group मालो यह वाला एक है यह दूसरा है यह तीसरा है यह चौथा है यह पांचमा है यह छटा है यह पर यह जो 100 तक का कोई एक अर्थवाम है 100 segments उसमें पाया जा रहे हैं जिसमें यह क्या पाया जा रहा है इंटर सेग्मेंटल ग्रूप के बीच में क्या पाया जा रहा है इस पर mythical पोर्स पाया रहे है लेटरल पोजिशन में और इसमें प्रेथिकल पोर्स पांच में इंटर सेग्मेंटल ग्रूप से ले करके नवें इंटर सेग्मेंटल ग्रूप तक एक पेर के रूपे पाया जाते हैं जोकि चार होते हैं यह पाँचमेंटल चैनल में और आखिक दो रूंटल चैनल ग्रूप पाँचमेंटल चैनल ह मेइं कि अलने पाया जाते हैं जाए चैनल मेंशन ग्रूह इसुन 8 के बीच में 8 और 9 के बीच में तो यहां पर देखो 5 से 6 6 से 7 5 से 6 और यह क्या है 6 से 7 के बीच में पाए जा रहा है यह 7 से 8 के बीच में पाए जा रहा है यह 8 से 9 के बीच में पाए जा रहा है यहां पर 5 से लेकर के 5 से लेकर के 5 तू जो 9 इंटर सेग्मेंटल 5th to 9th intersegmental groups हैं इन में क्या arrange हैं आपके 4 pair 4 pairs ये देखो 4 जोड़ी 1, 2, 3, 4 4 pairs of 4 pairs क्या पाए जा रहा है spermatical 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 pores इन में क्या पाए जा रहा है 4 जोड़ी spermatical pores पाए जा रहे हैं बच्चों समझ में आ रहा है जो मैं बताने का प्रयास कर रहा हूँ कि जो spermatical pores है ना इनका आगे बहुत-बहुत बड़ा use होता है मैं आगे बताऊंगा point लिखें next next point लिखें पटापर 14th segment में 14th segment में एक female genital 14th segment में एक female genital pore पाया जाता है याद रखेगा 14th segment में female genital pore पाया जाता है तो question आएगा female genital pore earthworm की किस segment में present होता है तो 14th segment में female genital pore पाया जाता है अच्छा इसके बाद में अगला point याद रखें 18th segment में ये point आपको रटने ही पढ़ेंगे 18th segment में lateral position lateral position में एक जोड़ी that means one pair में one pair male genital pore male genital pore पाया जाते हैं आगे जब मैं इसका reproduction पढ़ाऊंगा तब आपको वहाँ पर अच्छे से समझ में आएगा तो आपको याद रखना है इस बात को याद रखना अच्छा अब जो यहाँ पर 17th और 19th होता है दो आठारवे के उपर वाला 17th वा और 18 नीचे वाला 19th segments में segments में ventral surface पर ventral surface पर एक एक जोडी एक एक जोडी जनाइटल जनाइटल पैपिली एक एक जोडी जनाइटल पैपिली पाये जाते है तो जनाइटल पैपिली किस सेगमेंट में आरेंज रहते हैं तो 17 और 19 17 और 19 सेगमें वेंटरल सर्फेस पर क्या पाये जा रहा है दॉर्सल सर्फेस पर नहीं, बलकि वेंटरल सर्फेस पर एक एक जोड़ी जनाइटल पेपल ही पाया जाते है 18 सेगमेंट में लेटरल सर्फेस लेटरल पोजीशन में, लेटरल पोजीशन में ना कि सर्फेस पर क्या पाया जा रहा है है ये भी mental surface पर ही, क्या पाये जा रहा है, one pair male genital pore, ठीक है, अगला point लिख लो, body पर, body पर, dorsal pores पाये जाते हैं, पाये जाते हैं, जिन से body fluid बाहर निकलता है, वा, body को, मैंने पताया था ना, moist इनकी body रहते हैं, जो कि respiration में सायता करती है, वा body को moist बनाता है, इनकी body सूखी नहीं होती है, खुर्दूरी नहीं होती है, बल्कि कैसे dry नहीं होती है, बल्कि कैसे होती है, moist होती है, right, अगला point लिख लीजिए, इनकी body पर, इनकी body पर nephrediopores इनकी body पर nephrediopores भी पाये जाते हैं nephrediopores भी पाये जाते हैं जिनसे excretory materials जिनसे excretory materials को बाहर निकाला जाता है बाहर निकाला जाता है अगला point body के body के 14th 15th वा 16th याद रखेगा 14th 15th 16th यानि कि 14 पंद्रमे और 16 सेग्मेंट में segment में klitelum अब तो इसके बारे में common लगने लगा होगा klitelum क्या होता है खकुन का फ़ारमेशन करता है ठीक है कलई प्लारम पाया जाता है तो अर्थ वाम में याद रखेगा अर्थ वाम में किस सेग्मेंट में klitelum पाया जाता है तो 14th 15th और 16th फंद्रमें 14th 15th और 16th पाया जाता है 17 सेग्मेंट चूटता और 18 सेग्मेंट में आपका लेटरल पोजीशन पर एक जोड़ी क्या पाया जा रहा है एक जोड़ी क्या पाया जा रहा है और जो 17 सेग्मेंट चूटा था ठीक है सोल में सेग्मेंट में, पंदर में और चोद में सेग्मेंट में क्लाइट एलम था, तो वही पर सत्रमें सेग्मेंट और उननिसमें सेग्मेंट में, सत्तरमें और उननिसमें सेग्मेंट में आपने क्या देखा कि यहाँ पर सत्तरवे और उनिसमे सेइभमन में आपने देखा कि यहां पर इसके सारे सेङ्मेंट कबर होगे कि नहीं होगे अब इमागे एक ग्राब बना दूँगा जीसे बता दूगा कौन कौन से segment में कहके present है right next point अच्छा इसमें लेकलो क्लाइटलम पाया जाता है जो की अर्थ वाम में कॉकून का formation कर आता है ब्रीडिंग सेजन में याद रखेंग ब्रीडिंग सेजन में कॉकून का फर्मेशन कराता है, अगला पॉइंट, क्लाइटेलम, थोड़ा सा याद रखिए गाप, क्लाइटेलम के आधार पर, क्लाइटेलम के आधार पर, पीन रीजन, क्लाइटेलम के आधार पर अर्थ वाम को, ऐसे लिए, क्लाइटेलम के आधार पर अर्थ वाम को, त्री रिजन्स में तीन छेत्रों में तीन भागों में डिवाइड किया गया है पहला जो भाग है उसको बोलते हैं प्री क्लाइटेलर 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 प्री क्लाइटेल में पंद्रमें और सोल में 14 15 16 सेग्मेंट में पता है ना अभी मैंने बता है 14 16 सेग्मेंट क्लाइटेलर रिजन क्या लाता है और थर्ड जो है वो है पोस्ट पोस्ट क्लाइटेलर रिजन पोस्ट क्लाइटेलर रिजन है यह आपको पता है सत्रमें सेग्मेंट से लेकर के लास्ट सेग्मेंट तथ आपका क्या पाया जा रहा है पोस्ट क्लाइटेलर रिजन पाया जाता है और यहां पर क्लाइटेलर रिजन कितने में होता है मैंने बता है 14 तू 14 तू 16 सेग्मेंट 14 पंदर में और 16 सेग्मेंट क्या कहलाता है क्लाइ टेलर रिजन कहलाता है तो इस तरीके से हमने यहाँ पर अर्थवाम के जनरल फीचर को अच्छे से समझ लिया अब हम इसके थोड़ा सा स्ट्रक्चर के ऊपर चर्चा कर लेते हैं वह में लिखा दूँगा आपको जिससे आपको बड़ा सहयता रहेगी दिक्कत नहीं होगी किसी बात की यह हमारा अर्थवाम का डाइग्राम मना हुआ है आप लोगों को बाखो भी दिख रहा होगा मैं यहाँ पर थोड़ा से उसको और छोटा कर लेता हूँ यह सर्फेस है दोस अबर दिखाएं कि फिगर है किसका एक्च्वल है तो यह फिगर है अर्थवाम का अर्थवाम राइच आप आप देखें यहां पर मैंने बताया की यह इसका एंटेयर रीजन ऐ एंटेयर आर्डेजन और यह इसका क्या है पॉस्चीरियर कैसे पेचानों के anterior और posterior anterior reason जहां पर आप देखें clitealum present है जहां पर जिस और clitealum है उसको हम लोग anterior बोलेंगे और जिस और clitealum नहीं है उसको हम लोग posterior reason कहते है ठीक जिस segment में clitealum present है अब देखें जिस reason में आगे की तरफ आपको मिलेगा तो आगे की तरफ clitealum मतलब हम यह कहें clitealum से जो छोटा वाला भाग होगा अर्थवाम का छोटा वाला portion होगा वो इसका anterior reason कहलाएगा और लंबा वाला portion posterior reason कहलाता है इस तरीके समस्कों समझ सकते है जान सकते है अब देखें मैंने बताए कि सबसे आगे की ओर यहाँ पर देखें यह एक structure पाया जा रहा है anterior reason में जिसको हम लोग कहा रहे है प्रोस्टोमियम कहा रहे है और प्रोस्टोमियम के बारे में मैंने बताए कि इसका main भाग होता है कि यह क्या करता है दरारो में या भोमी के अंदर घुषने में सायता करता है और यह अर्थवाम का पहला segment नहीं होता है प्रोस्टोमियम के ठीक नीचे एक segment पाया जाता है जिसको लोग पेरी स्टोमियम कहते है यह पेरी स्टोमियम first segment होता है first segment माना जाता है कि इसका अर्थवाम का और इसी पेरी स्टोमियम में यहाँ पर mouth opening भी पाई जाती है ठीक है इसमें क्या पाय जा रही है और यहाँ पर जो segments आपको देखने को मिलने लाइक दीस यह वाला यह आपको पता ना अर्थवाम कैसा होता segmented होता है यह वाला segmentation पाया जा रहा है metamary type of segmentation यहाँ पर पाया जाता है तो सभी को समझ में आ रहा है comments कर दें चलिए हाँ ठीक है anterior reason के ठीक नीचे आप देख रहे हैं यहाँ पर यह first segment है जहाँ पर आपको पता है कि mouth opening भी पाय जाती है अच्छा यह जो segment है metamary segmentation के कारण यहाँ पर यह जो भाग divide हो जाते है तो जहाँ पर जो structure बनता है cylindrical type का इसको आपको क्या कहते है CT कहते है CT कहते है जो की locomotion में जो की locomotion में help करती है ठीक है It helps in locomotion यह locomotion में कहा करता है बच्चा help करता है यह clitalum region पाया जा रहा है इसके anterior region की तरफ और clitalum region आपको पता है कौन से कौन से segment में होता है 14th to 16th segment में आपको पता होना चीए 14th से लेकर के 16th segment तक clitalum पाया जाता है जो की इसके breeding season में क्या कराता है कुकून का formation कराता है जिसके अंदर fertilized egg को stored करके body के बाहर निकाल दिया जाता है और suitable condition में again क्या करते है mature form में आ जाते है चीख है यह दो इसके body के postural end पर क्या पाया जा रहा एनस पाया जा रहा जिसको हम लोग गुदा कहते है एनस पाया जा जा रहा जिसको dorsal और ventral surface पर हम लोग समझ रहा है देखे जो clitealum है इस clitealum में आप यहाँ पर देखेंगे कि 4 pairs एक, दो, तीन, चार तीन जोड़ी यहाँ पर male genital अच्छा यह clitealum में आप देख रहे है clitealum में आप देख रहे है परटीन सेग्मेंट में पाया जा रहा है तो clitealum 14 से लेकर के 14, 15, 16, 17, 17 में तक यहाँ पर क्या पाया जा रहा है male genital, male genital aperture तो यहाँ पर आप देखिए 17, 18 तक यहाँ पर आप देखिए यह वाला जो reason है यहाँ पर clitealum में female genital aperture पाया जा रहा है यह क्या पाया जारा फीमेल जनाइटल अपर्चल डैट मींज मादा जनन छिद्र इसको हिंदी में हम लोग कहते हैं और यह स्पेशली 14th सेग्मेंट में प्रेजेंट होता है कौन सा 14 सेग्मेंट में को ज क्या जा एक जोडी में जनाइटिल पर्च कर जटरा है और अपको पता नर जनन छिद्र एक जोडी होते हैं आप लिख सकते हैं एक जोड़ी नर जनन छिद्र एक जोड़ी नर जनन छिद्र यहां पर पाए जा रहे हैं जो की कौन से सेग्मेंट में होता है? 18 सेग्मेंट में याद रखेगा, 18 सेग्मेंट, तो देखो, 14, 15, 16, 17, 18, 18 सेग्मेंट में, 18 सेग्मेंट में, यहाँ पर क्या पाया जारा है? male genital aperture, one pair of male genital, वो थोड़ा सा पास-पास consist होगे आप इसको थोड़ा सा दूर भी बना सकते हैं ठीक है क्या पाया जा रही है मेल जनरेटल अपरचर और मेल जनरेटल अपरचर के ऊपर आप देखेंगे 17 सेगमें और 19 सेगमेंट जनाइटल पैपिली पाया जा रहा है क्या पाया जा रहा है जनाइडल पैपिली जो कि 17 सेगमेंट सेगमेंट में तथा 19 सेगमेंट में 18 सेगमेंट में तो मेल जनाइडल पाया जा रहा है जनाइडल जनाइडल पैपिली पाया जा रहा है और मेल जनाइडल अपर्चर किस सेगमेंट में तो यह सेग्मेंट आपको याद रखना है कि उस तरीके से बिटा है यह हमारा क्या हो गया यह अर्थ वाम का इस्ट्रक्चर हो गया अब मैं फोला सा आप नोगों को यहां पर सेग्मेंट स के बारे में लिखा देता हूँ पुड़ा सा डिटेल में इसका history देख लेता है important है तो टोटल सेग्मेंट्स यहां पर पाये जा रहे हैं सेग्मेंट्स यहां पाये जा रहे हैं वो कितना है सौस लेकर 120 सेग्मेंट्स पाये जाते हैं जिसमें फॉस्ट सेग्मेंट जिसमें फॉस्ट सेग्मेंट की बात करें तो वो कितना है जिसमें आप लोग अगर फर्स सेग्मेंट की बात करें तो वो कौन सा है भाई या फर्स सेग्मेंट पर सेग्मेंट कौन सा बाई बताओ पर सेग्मेंट में है पेरी स्टोमियम पहला सेग्मेंट कौन सा है पेरी स्टोमियम और लास्ट सेग्मेंट कौन सा है लास्ट सेग्मेंट कौन सा है पाई जी डियम प्रो स्टोमियम में माउथ ओपनिंग होता है और PyGDM में पैनल ओपनिंग होता है हाँ भाया समझिये फिर उसके बाद में कलाइटेलरारम रेजन कहाँ पर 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 कितने सेगमेंटस में पर पाए जाता है कलाइटेलром épisode कलाइटेलम रेजन तो कलाइटेलरम रेजन जो होता है इसमें Clitealum Reason में कितने segments होता है तो Clitealum Reason जो होता है वो 14th, 15th वा 16th segments में होता है तो 14 से लेकर के 16 14, 15, 16 ये 3 segments Clitealum Reason के होता है 3 segments किसके होता है Clitealum Reason के होता है फिर वही पर आपको बहुत और याद रखनी है अच्छा Clitealum से पहले यहाँ पर मैं आपको बता दूँ कि intersegmental group में जो lateral position में आपके spermatical pores पाए जाते हैं वो कितने segments में रहते हैं तो इसको हम थोड़ा सा नीचे ले आते हैं तो यहाँ पर हम लिख देते हैं कि पमझेगा जो intersegmental group है या इनमें four pair कि spiritual segments किइसध इसपर GP pore segments में आप यहाँ पर जेखेंगे कि एक, दो, तीन, चार चार segment में यहाँ पर पाया जाते हैं तो fifth two लेकर fifth segment से लेकर के fifth segment से लेकर के ninth segments में Spermethical Pores पाये जाते हैं 5th segment से लेकर के 9th segment में Spermethical Pores पाये जाते हैं समझ रहो गैठा यह बहूत important points में यह आपर पूरा एक graph बना करके लिखाये ते रहा बतलब इतना बड़ा जो मैंने points लिखाये उनको पूरा हटा दो एक किनारे और बस आप इन्हें याद कर दो, तो टोटल सेगमेंट सो से लेकर के 120 तक, पहला सेगमेंट पेरिस्टोमियम, दूसरा से लाइस सेगमेंट पाइजी डियम, इस पर मैथिकल पूर्स, पाँच मेर सेगमेंट से लेकर के 9 सेगमेंट तक पाया जाते हैं, क्लाइटेलम रीजन, में पाया जाता है 14 सेगमेंट में पाया जाता है और कितना होता एक जोड़ी होता है एक होता है केवल एक female genital pore के बाद में हम male genital pore की बात करें तो male genital pore की बात करना है तो male genital pore जो है यह 18 सेगमेंट में पाया जाता है और यह कैसा होता है एक जोड़ी होता है एक जोड़ी तो female genital pore केवल एक होता है जोकि 14 सेगमेंट में पाया जाता है फिर वही पर वही पर अगर हम लोग बात करने किसकी genital पैपली की तो genital जो पैपली है यह आपका प्रेजन्ट होता है male genital के उपर वाले में नीचे वाले में तो 18 सेगमेंट में आपका क्या पाया जा रहा है male genital pore तो 17 वा 19 वा 19 सेगमेंट में 17th वा 19th segment में क्या पाया जा रहा है आपका एक एक जोड़ी genital पैपली पाया जाता है जो भी मैंने याँ पर आपको segments बता है कि किस-किस segments में आपका क्या चीछ पाया जा रहा है तो इस बात को याद रखिएगा बच्छों इस तरीके से हमारा class समाप्त होता है अरतवाम के उपर हम लोगोंने काफी detail में यहाँ पर चर्चा कर ली है सबसे पहले बारे में इसके बाद में लोग उसके सिस्टम के उपर डिसकस करेंगे इसका डाइस्टि शिस्टम हो गया रेस्पृरिटरी सब डिसकस करेंगे